Hello Friends, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सरकारी विभाग में निकली हुई बम्पर भर्तियों के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपके आवेदन शुरू हो चुके हैं और दोस्तों आपके यहाँ पे कौन से विभाग में वैकेंसी निकली है, काफ़ी अच्छे पदों पे दोस्तों आपकी वैकेंसी निकली है। यहाँ पे driver, steno, accountant, clerk, इसके अलावा भी काफ़ी यहाँ पे दोस्तों अलग अलग टाइप की यहाँ पे वैकेंसीज निकल चुकी है। उन सारी वैकेंसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। दोस्तों आपकी एज लिमिट क्या रहेगी, क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है, आपकी एप्लीकेशन फीस क्या रहेगी, आपकी इस वैकेंसी के लिए एग्जाम होगा या नहीं होगा, पूरा डिटेल में हम बात करने वाले हैं। दोस्तों आपकी जॉब लोकेशन ऑल इंडिया रहने वाली है, सभी कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों महिला पुरुष सभी लोग आवेदन कर सकते हैं। सैलरी पैकेज भी काफी अच्छा प्रोवाइड करवाया जा रहा है। दोस्तों आज इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर लीजिए। आपको बता दूं कि ये वैकेंसी यहाँ पे दिल्ली की तरफ से दोस्तों ये निकाली गई है। अब पूरा डिटेल में एक बार नोटिफिकेशन को देख लेते तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों वैसे तो ये वैकेंसी टेक्निकल और नॉन टेक्निकल पोस्टों पर निकले में, लेकिन आपको मैं ओनली नॉन टेक्निकल पोस्ट का फॉर्म बता रहा हूँ। एडवर्टाइज नंबर, रेफरेंस नंबर आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा, डेट आपको डालनी पड़ेगी, कौन सी डेट को आपने फॉर्म फिल किया है, एप्लीकेशन फॉर द किस पोस्ट के लिए आप यहाँ पे दोस्तों अप्लाई कर रहे हो आपको लिखना पड़ेगा, नाम लिखना पड़ेगा, father's name, nationality, date of birth. इसके अलावा राइट साइड में आपको अपना फोटोग्राफ यहाँ पे पेस्ट करना पड़ेगा। और दोस्तों आपको एज कौन कितने साल के हो गए, मंथ आपका कौन सा मंथ चल रहा है, डे, पूरा एक एक चीज आपको लिखनी पड़ेगी, मैरिटल स्टेटस, रिलीजन, कैटेगरी। और दोस्तों सारी चीजें फिल करने के बाद में आपको यहाँ पे सबमिट कहाँ पे कराना है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपके tenth, twelfth, graduation, master degree, PhD जो भी आपने यहाँ पे कर रखी है वो सारी आपको फिल करनी पड़ेगी। दोस्तों फॉर्म पूरा फिल करने के बाद में आपको नीचे नीचे सिग्नेचर करना है। उसके बाद में दोस्तों आपके सारे डॉक्यूमेंट सेल्फ अटेस्टेड आपको करने पड़ेंगे। और दोस्तों डिमांड ड्राफ्ट बनाना पड़ेगा आपको हजार रुपए का, और एक यहाँ पे ऑफिशियल जो एड्रेस दे रखा है वहां पे आपको फॉर्म सेंड करना पड़ेगा। दोस्तों 30 दिन का टाइम है आपके पास, यहाँ पे आवेदन शुरू हो चुके हैं तो जल्दी से अप्लाई कर लीजिएगा। अब चलते हैं यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। तो दोस्तों ये रहा आपका यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन न्यू दिल्ली की तरफ से दोस्तों ये वैकेंसी निकाली गई है। यहाँ पे हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट की तरफ से। यहाँ पे दोस्तों कुछ पोस्ट है डायरेक्टर और सीनियर टेक्निकल ऑफिसर की रहने वाली है, लेकिन यहाँ पे अलग से देखेंगे तो आप यहाँ पे administrative assistant, steno typist, technical assistant, account clerk की भी आपके दोस्तों वैकेंसी निकली है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि आपकी जो यहाँ पे जो एग्जाम के लिए जो आपको यहाँ पे इसके लिए आवेदन करना है, आपको 30 दिन के अंदर अंदर आवेदन करना पड़ेगा। ऑफिशियल वेबसाइट रहने वाली www.nhrdf.org। तो दोस्तों आपको यहाँ पे डीडीआई इंडियन पोस्टल ऑर्डर से हजार रुपए के थ्रू आपको यहाँ पे यहाँ पे डॉक्यूमेंट के साथ में डीडी बना के आपको सेंड करना पड़ेगा सेल्फ अटेस्टेड सर्टिफिकेट के साथ में। तो दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो आपको बता दूं कि इसेंशियल क्वालिफिकेशन स्टेनोग्राफर टाइपिस्ट के लिए दोस्तों यहाँ पे मास्टर डिग्री मांगी गई किसी भी सब्जेक्ट में, जो सब्जेक्ट आपने ग्रेजुएशन में करा था उसी से आपके मास्टर डिग्री होना जरूरी है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे 80 बाई 40 वर्ड पर मिनट यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी के अंदर आपकी टाइपिंग शॉर्ट हैंड आपकी स्पीड मांगी गई है।
साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे एक्सपीरियंस भी मांगा गया है डेढ़ साल का। तो दोस्तों यहाँ पे आपकी एज 18 से 25 साल की रखी गई है ओनली। ये भी मैंने आपको यहाँ पे स्टेनोग्राफर टाइपिस्ट की बताई है। टेक्निकल असिस्टेंट के लिए दोस्तों यहाँ पे ग्रेजुएशन चाहिए आपकी एग्रीकल्चर या हॉर्टिकल्चर के अंदर। साथ ही साथ आपको यहाँ पे एक साल का एक्सपीरियंस भी होना जरूरी किसी रिसर्च या लैब के अंदर। तो दोस्तों यहाँ पे इसमें भी एज लिमिट आपके 22 से 25 साल रखी गई है। पे स्केल आपका यहाँ पे उन्नीस हजार नौ सौ रुपये बेसिक पे मिलने वाला है। अलग से आपको दोस्तों यहाँ पे वेतन भत्ते अलग से मिलेंगे। ऐसे दोस्तों यहाँ पे account clerk की बात करें तो इसमें भी मास्टर डिग्री आपकी कॉमर्स के अंदर होना जरूरी है। साथ ही साथ 40 वर्ड पर मिनट की इंग्लिश और हिंदी के अंदर टाइपिंग आना जरूरी है। तो दोस्तों ये वैकेंसी आपकी निकली है यहाँ पे दिल्ली की तरफ से और टेक्निकल और नॉन टेक्निकल पोस्टों पे दोस्तों वैकेंसी निकली, आवेदन जरूर कीजिएगा।